नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष आप सभी को स्वागत करता हूं आपके ही YouTube channel Subh Prediction की और एक धमाकेदार वीडियो में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे The Hundred लीग 2023 की 14 नंबर मुकाबले के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है Birmingham Phoenix और Welsh Fire के बीच में। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा इन दोनों टीम में से इस मैच में कौन सी टीम जीत का परचम लहराता हुआ दिखेगा। हम इस कमाल से मुकाबले की शुरू से लेकर एंड तक पूरी Prediction के बारे में बात करेंगे। पिच की रिपोर्ट से लेकर दोनों टीम की हेड टू हेड की रिपोर्ट, प्लेइंग इलेवन, दोनों टीम की कंपेरिजन और भी हम करेंगे ढेर सारे बातें। इसलिए दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखिए। वीडियो को आगे लेकर चलने से पहले आपको एक बार बता दूं, क्रिकेट मैच को देख के जितना मजा लेते हैं उससे आप प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। हमारे टेलीग्राम पर आपको Prediction मिल जाता है, कौन सी टीम टॉस जीतेगा, कौन सी सेशन एस होगा, कौन सी सेशन नो होगा, wicket call jackpot winner team. हमारे टेलीग्राम की फैमिली में बहुत सारे बंदे जुड़े हैं जो कि अच्छा खासा अर्निंग कर रहे हैं। आप भी मैच को देखने के साथों साथ प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। हमारे टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को आगे लेके चलते हैं और शुरू करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें ये मैच जहाँ पे खेला जाएगा वहाँ की पिच रिपोर्ट की, ये मैच खेला जाने वाले Edgbaston यूनाइटेड किंगडम पे 10 अगस्त 2023 इंडियन टाइम के हिसाब से शाम को 11 बजे। इस वेन्यू की हम प्रॉपर एनालिसिस करें तो इस वाली मैदान पे The Hundred के टोटल एट मैचेस खेले गए, जिसमें से यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम 38% मैच में विन करते हुए देखने को मिले हैं और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम 63% मैच में विन करते हुए देखने को मिले हैं। ये जो पिच है सेकंड बैटिंग करने वाली टीम के लिए ज्यादातर फायदेमंद साबित होती है। यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम की एवरेज स्कोर 161 देखने को मिली है। इसके अलावा सेकंड बैटिंग करने वाली टीम की एवरेज स्कोर 130 देखने को मिली है। यहाँ की हाईएस्ट टोटल 184 पर 5 विकेट रही है Welsh Fire के नाम। यहाँ की जो लोएस्ट टोटल है 75 पर 10 विकेट रही है मैनचेस्टर ओरिजिनल्स के नाम। यहाँ की हाईएस्ट है 174 पर 4 विकेट रही है। इसके अलावा लोएस्ट डिफेंस जो है 184 पर 5 विकेट रह चुकी है। The Hundred के मैचेस में इस वाली मैदान पर अभी तक 200 से ऊपर का स्कोर बन नहीं पाया है। इस पिच पर ज्यादातर मैचेस तो चेस हो जाता है, लेकिन यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम 200 से ऊपर का आंकड़ा छू लेती है तो चेस वाली टीम को उस मैच को जीतने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा। उस वाली मैच को चेस करने वाली टीम शायद जीत ना पाए, इसलिए हम 200 से ऊपर का स्कोर इस वाली पिच की सेफ स्कोर भी मान सकते हैं। और बात करें इस पिच की बिहेवियर की तो ये जो पिच है बैटिंग फेवर पिच है। बल्लेबाज यहाँ पे अच्छा पारियां खेलते हुए देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा स्पेस गेंदबाज और स्पिन गेंदबाज दोनों का ही एडवांटेज हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। अभी जितने भी मैचेस खेले जा रहे हैं ज्यादातर मैच में बारिश गिरने की चांसेस ज्यादा रहती है। अगर इस पिच पर मैच के दौरान बारिश गिरती है तो इस कंडीशन में स्पेस गेंदबाजों को मदद मिल जाती है विकेट चटकाने के लिए। इसके अलावा यहाँ पे बारिश ना गिरे तो पिच ड्राई रहता है। इस ड्राई पिच में स्पिन गेंदबाजों को अच्छा खासा सफलता मिल जाती है। स्पेस गेंदबाज यहाँ पे 72% विकेट लेते हुए देखने को मिले हैं और स्पिन गेंदबाज यहाँ पे 28% विकेट ले चुके हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं इस वेन्यू की एवरेज स्कोर की, जिसको आप और हम सेशन बोलते हैं। इस मैच में हमें क्या क्या सेशन देखने को मिलने वाला है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। पहले का पांच ओवर में यहाँ पे पैंतीस से चालीस तक का स्कोर हमें बनता हुआ दिखेगा। दस ओवर में यहाँ पे सत्तर से पचहत्तर का स्कोर बनता हुआ देखने को मिल जाती है। पंद्रह ओवर में यहाँ पे एक सौ दस से एक सौ पंद्रह के आसपास देखने को हमें मिल जाती है। बीस ओवर में हमें यहाँ पे एक सौ साठ से एक सौ पैंसठ के आसपास रन देखने को मिल जाती है। लेकिन दोस्तों इसमें से कौन सी सेशन यस होगा कौन सी सेशन नो होगा उसकी राइट Prediction आपको हमारे टेलीग्राम पर मिलेगा। याद करके यार हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर हम दोस्तों इन दोनों टीम के बारे में बात करें तो इन दोनों टीम की इस The Hundred के सीजन में उतना अच्छा प्रदर्शन हमें देखने को नहीं मिला। Welsh Fire की टीम इस सीजन में तीन मैच खेले हैं, एक मैच में जीते, एक मैच में हारे हैं और इनका एक मैच टाई हुआ है। तीन पॉइंट के साथ पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पर मौजूद है। इनके अलावा Birmingham Phoenix भी इस सीजन में टोटल तीन मैच खेल चुके हैं। तीन मैच में से एक मैच में हारे हैं और दो मैच इनका टाई रही है। पॉइंट टेबल में दो पॉइंट के साथ आठवें स्थान पर मौजूद है, यानी कि आखिरी में। क्या दोस्तों इस मैच में Birmingham Phoenix जीत दर्ज कर पाएगा या फिर Welsh Fire इनको हरा के इस सीजन के दूसरे मुकाबले में अपना जीत दर्ज करेगा? वीडियो में आप बने रहिए, आगे चल के आपको सब कुछ मालूम पड़ जाएगा। यहाँ पे हम एक बार इन दोनों टीम की हेड टू हेड की रिपोर्ट को देखें तो इन दोनों टीम के बीच में टोटल दो ही मैच खेले गए हैं, जिसमें से Birmingham Phoenix की टीम दोनों के दोनों मैच में अपने नाम दर्ज किए हैं। Welsh Fire की टीम इनके अगेंस्ट में अभी तक एक भी मैच जीत नहीं पाए हैं। अब यार वीडियो में आगे चलेंगे और इन दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन में कौन से कौन से खिलाड़ी खेलने वाले हैं, इस टीम के पास कौन सी अनुभवी और होनहार खिलाड़ी मौजूद है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Birmingham Phoenix की प्लेइंग इलेवन की। इनके ओपनिंग में आपको दिखेंगे will Smith के साथ बेन डोकेट, इनके बाद दिखेंगे Moeen Ali, Liam Livingstone, James Smith, Dan Mousley, Shahzeb Khan, Benny Howell, Adam Milne, Tom Helm और आखिरी में केनी रिचर्डसन। ये सारे खिलाड़ी बर्मिंघम के तरफ से खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। और बात करें Welsh Fire के प्लेइंग इलेवन की तो इनके ओपनिंग में आपको दिखने वाले हैं जो एक क्लेयर के साथ लुक के वेल्स, इनके बाद देखेंगे Stephen Kenzie, Tom Abell, Glenn Phillips, David Willey, Ben Green, Van der Merwe, David Payne, Haris Rauf और आखिरी में सहन आफरीदी Welsh Fire के तरफ से खेलते हुए नजर में आएंगे। दोस्तों ये तो हो गया दोनों टीम की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन। चलिए देख लेते हैं इनके लास्ट पांच मैच की फॉर्म को। अब चलिए दोस्तों इनके लास्ट पांच मैच की फॉर्म को देख लेते हैं कौन सी टीम ज्यादा बेहतर है। लास्ट पांच मैच की फॉर्म में बर्मिंघम की टीम पांच मैच में से दो मैच में जीत हासिल की है, तीन मैच में हारे हैं। Welsh Fire की लास्ट पांच मैच में से एक ही मैच में जीते हैं, तीन मैच में हारे और एक मैच इनका टाई हुआ है। देखा जाए तो लास्ट पांच मैच की फॉर्म में Birmingham Phoenix आगे दिख रही है। और भी चलिए इन दोनों टीम को और भी बारीकी से जान लेते हैं, देख लेते हैं इन दोनों टीम के बीच में कौन सी टीम ज्यादा बेहतर है। अगर हम यहाँ पे दोनों टीम के दस दस मैच की रिपोर्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पे Birmingham Phoenix की टीम दस मैच में से पांच मैच में जीत हासिल किए हैं, लेकिन Welsh Fire की टीम दस मैच में से दस के दस मैच में जीत हासिल किए हैं। एवरेज स्कोर में बर्मिंघम की कोई भी स्टेक्स मौजूद नहीं है, लेकिन Welsh Fire की एवरेज स्कोर एक सौ चौबीस है। Birmingham Phoenix की हाईएस्ट स्कोर एक सौ छिहत्तर रही है, Welsh Fire की हाईएस्ट स्कोर एक सौ पैंतालीस रही है। लोएस्ट स्कोर बर्मिंघम की पचहत्तर रही है, Welsh Fire की लोएस्ट स्कोर चौरानवे रही है। यहाँ पे ओवरऑल दोनों ही टीम को कंपैरिजन करने के बाद हमें Birmingham Phoenix से Welsh Fire की टीम ज्यादा बेहतर लगी। शायद इस मैच में भी Welsh Fire टीम की दबदबा देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों समय आ गया इस मैच को खत्म करने की।
उससे पहले इस मैच को कौन सी टीम जीतने वाला है, चलिए इस मैच की विनर टीम के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे सारे स्टैक, सारे रिपोर्ट, सब कुछ एनालिसिस करने के बाद पिच की रिपोर्ट, दोनों टीम की हेड टू हेड की रिपोर्ट, प्लेइंग इलेवन और दोनों टीम को कंपैरिजन करने के बाद हमारे अकॉर्डिंग इस मैच को Birmingham Phoenix की टीम विन करता हुआ देखने को आपको मिलेगा। दोस्तों ये तो हो गया हमारे तरफ से इस मैच की विनर टीम, लेकिन आपके मन में क्या राय, आपके कीमती राय हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आगे जो भी वीडियो आने वाला है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और यार इस मैच से आप प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, आगे भी जितना मैच आने वाला है उससे भी प्रॉफिट निकालना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। हमारे टेलीग्राम पर निःशुल्क लाइव टाइम के लिए सभी Prediction मिल जाती है, तो यहाँ से हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज का वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं और एक मैच की एनालिसिस की वीडियो में। तब तक दोस्तों नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल।